हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं हमारे Technical Sitaram चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग अपने website में पुश नोटिफिकेशन बेल इंस्टॉल करना सीखेंगे। ये हर website के लिए फ्री में अवेलेबल है, चाहे विक्स हो, ब्लॉगर हो या फिर Wordpress हो। तो इस वीडियो में हम लोग Wordpress के अंदर जो हमारा website बनाया गया है वही website के अंदर हम लोग पुश नोटिफिकेशन बेल को इंस्टॉल करना सीखेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो में पूरे आखिर तक बने रहे और चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सीताराम, आप देख रहे हैं Technical Sitaram. तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पुश नोटिफिकेशन बेल हर website के लिए बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है ब्लॉग पोस्ट का ट्रैफिक इंक्रीज करने के लिए, बढ़ाने के लिए, क्योंकि नया नया जो विजिटर हमारे website में एंटर करते हैं ये बाद में अगले दिनों में आएगा, ये क्या गारंटी है। लेकिन जब भी हम लोग हमारे website में ये पुश नोटिफिकेशन बेल को इंस्टॉल करा देते हैं, उसमें होगा क्या, वहाँ पे सिर्फ वन क्लिक में अलाउ कर देने के बाद हमारे website में जितने सारा पोस्ट पब्लिश होंगे वो सब पोस्ट का नोटिफिकेशन उस विजिटर के पास चला जाएगा। जब भी हमारा नया नया पोस्ट पब्लिश होते रहेंगे उतना नोटिफिकेशन उसके पास चला जाएगा और हमारा website का ट्रैफिक भी और ज़्यादा इंक्रीज होगा। इसमें डोमेन अथॉरिटी भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज होगा। तो ये बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है हमारे website के लिए। This is the most important part. So इस वीडियो में हम लोग यही सीखेंगे website के अंदर कैसे पुश नोटिफिकेशन बेल को इंस्टॉल करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों फाइनली आ गया अपने मोबाइल स्क्रीन पर और देख सकते हो Wordpress में हमारे website लॉगिन है। तो अपने website में पुश नोटिफिकेशन बेल फीचर को इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले Wordpress में एक प्लगइन इंस्टॉल करना है। तो प्लगइन इंस्टॉल कर लेते हैं। तो इसके लिए प्लगइन सेक्शन पर जाना है और ऐड न्यू के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद सर्च प्लगइन्स ऑप्शन में सर्च करना है onesignal. onesignal search करने के बाद सबसे पहले नंबर में आ गया onesignal web push notifications और नीचे देखिए बाय onesignal. तो इस प्लगइन को आप इंस्टॉल कर लीजिए, उसके बाद एक्टिव कर लीजिए। तो देख सकते हो ऑलरेडी मैं इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लिया। देन यहाँ पे आना है onesignal पुश, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। सेटअप के अंदर ओवरव्यू में आपको कुछ गाइड्स दिखाएगा कैसे क्या कुछ करना है। हमारा मेन काम है कॉन्फ़िगरेशन ऑप्शन में। यहाँ पे देखिए अकाउंट सेटिंग्स, My site uses an H T T P S connection S S L. अगर आप लोग अपने website के साथ S S L certificate add करते हो तो ये जो एच टी टी पी एस देख रहे हो, पहले ये एच टी टी पी होगा, जब आप S S L certificate add करेंगे तो एच टी टी पी के आगे एस हो जाएगा, hyper text transfer protocol secure, ठीक है ना। तो S S L certificate add करने के बाद इसे इनेबल करें, वरना आप इसे डिसेबल कर दीजिए। देख सकते हो मेरे website में एच टी टी पी एस दिखाई दे रहा है, मतलब S S L certificate add है, तो इसलिए मैं इसे इनेबल रखा। उसके बाद यहाँ पे देखिए ऐप आईडी, तो ये ऑलरेडी फ्रेश कर लिया, मैं पहले से ट्राई किया था। तो ऐप क्रिएट करने के बाद ऐप आईडी मिलेगा। उसके बाद देखिए रेस्ट एपीआई की, तो ये भी ऐप क्रिएट करने के बाद मिलेगा। और यहाँ पे बहुत सारा कस्टमाइजेशन है, कैसे क्या कुछ करना है वीडियो में आगे देखिए, मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो सबसे पहले ऐप को क्रिएट कर लेते हैं। तो आपको गूगल पर जाना है और सर्च करना है onesignal. सर्च करने के बाद one signal dot com website में आपको घुस जाना है। उसके बाद साइन अप आप कर लीजिए, देन आप लॉगिन कीजिए। तो ईमेल एड्रेस और पासवर्ड मैंने फिल कर दिया। उसके बाद स्टे लॉगिन इन के ऊपर क्लिक करता हूँ। उसके बाद लॉगिन, लॉगिन होने के बाद इस तरह का कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पे नेम ऑफ योर ऐप और website, तो Technical Sitaram हमारे website का नाम। उसके बाद what platform do you wish to use for this app, you can set up more later. तो यहाँ पे थ्री ऑप्शंस मिल रहा है, Apple, iOS, Google Android and web push. तो हम लोगों को चूज़ करना है web push. Then next configure your platform, इस बटन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक नया विंडो ओपन होगा, configure web push, choose integration. यहाँ पे भी थ्री ऑप्शन मिल रहा है। तो हम लोगों को सिलेक्ट करना है मिडिल वाला ऑप्शन, Wordpress प्लगइन और website builder. Next select your website builders. तो यहाँ पे बहुत सारा प्लेटफॉर्म मिल रहा है, ठीक है, Wordpress, सॉफी, ब्लॉगर, वेबली, विक्स, बहुत सारा ऑप्शन मिल रहा है। तो हमारा website बना हुआ है Wordpress में, तो इसके लिए Wordpress सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद देखिए नंबर टू में Wordpress साइट सेटअप, तो साइट नेम आप यहाँ पे डाल दीजिए। उसके बाद साइट यूआरएल यहाँ पे डालना है। उसके बाद ऑटो रिसब्सक्राइब आप डिसेबल रखें। डिफ़ॉल्ट आइकॉन यूआरएल, यहाँ पे देख सकते हो एक आइकॉन दिखाई दे रहा है। तो इसी तरह हमारे website में एक आइकॉन आ जाएगा, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन। तो वहाँ पर हम लोग अपने website का लोगो लगाएंगे। तो website का लोगो यहाँ पे ऐड करना है, इसके लिए अपलोड और इनपुट ए यूआरएल। तो चलिए हम लोग यूआरएल को इनपुट करते हैं। तो इसके लिए हम लोगों को जाना पड़ेगा अपने Wordpress में। उसके बाद आपको जाना है मीडिया ऑप्शन में। जाने के बाद आप लोगों को ऐड न्यू के ऊपर क्लिक करके आपका website लोगो को अपलोड कर दीजिए। तो ऑलरेडी मैं अपलोड कर दिया। ये है हमारे website का लोगो Technical Sitaram. तो इसका यूआरएल लेना है। यहाँ पे देखिए file URL, copy URL to clipboard, इसके ऊपर क्लिक करके आप इस यूआरएल को कॉपी कर लीजिए। फिर वापस चलते हैं onesignal website में और यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो पेस्ट कर दिया। यहाँ पे देखिए my site is not fully H T T P S. तो पहले मैंने बताया था एस एस एल सर्टिफिकेट जब आप ऐड करते हो तो इस ऑप्शन को इसी तरह रहने दीजिए, अगर नहीं करते हो तो इस ऑप्शन को आप इनेबल रखें। उसके बाद सेव के ऊपर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है default icon URL must be a valid H T T P S URL beginning with H T T P S. तो हम लोग जो लोगों का यूआरएल यहाँ पे पेस्ट किया है, यहाँ पे देख सकते हो एच टी टी पी दिखाई दे रहा है। तो इसके आगे एक एस ऐड कर देना है। उसके बाद सेव बटन के ऊपर क्लिक कीजिए। देन यहाँ पे configure web push, configure WordPress plugin, ठीक है। तो यहाँ पे ऐप आईडी और
एपीआई की।
दोनों मिल रहा है। <coughs> सबसे पहले ऐप आईडी को कॉपी कर लेते हैं। इसके लिए कॉपी ऐप आईडी बटन के ऊपर क्लिक करके कॉपी कर लेता हूँ और इस ऐप आईडी को मैं इरेज कर देता हूँ। उसके बाद मैं पेस्ट कर देता हूँ जो कॉपी किया था, ठीक है, पेस्ट कर दिया। देन चलता हूँ onesignal website में और एपीआई की को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और वहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। रेस्ट एपीआई की को यहाँ से रेस्ट कर देता हूँ और फिर से यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो पेस्ट कर दिया। उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ नहीं करना है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो onesignal का लोगो दिखाई दे रहा है, यहाँ पे हमारे website का लोगो दिखाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए Automatically promote new site visitors with onesignal slide, promote before native browser promote recommended. तो इस ऑप्शन को आप इनेबल कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। Customize the subscription bell offset position, तो आप पोजीशन को आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करके आप कस्टमाइजेशन कर सकते हो। नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा customize the subscription bell theme colours, तो आप कलर का भी कस्टमाइजेशन कर सकते हो। फिलहाल मैं छोड़ रहा हूँ। और यहाँ पे जो कुछ भी लिखा दिखाई दे रहा है ये डिफ़ॉल्ट है। यहाँ पे देख सकते हो you are subscribe to notification, you have blocked notification, thanks for subscribing. ये जो टेक्स्ट दिखाई दे रहा है ये डिफ़ॉल्ट है। अगर आप आपके हिसाब से लिखना चाहते हो तो यहाँ पे इसके अंदर आप लिख सकते हो। तो मैं फ़िलहाल डिफ़ॉल्ट रहने देता हूँ। उसके बाद इस ऑप्शन को आप डिसेबल रखें। देन यहाँ पे कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है। हम लोगों को सिर्फ एक ही ऑप्शन यहाँ पे इनेबल करना है जो मैंने दिखाया था यहाँ पे, automatically promote new site visitors with onesignal slide, promote before native browser promote. तो इस ऑप्शन को इनेबल करना है, इसके अलावा और कुछ नहीं। उसके बाद सेव के ऊपर क्लिक कर देते हैं। देन चलता हूँ लाइव देखते हैं हमारे website में पुश नोटिफिकेशन फीचर इंस्टॉल हुआ कि नहीं। तो चलिए मैं सर्च करता हूँ Technical Sitaram. तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो Technical Sitaram यह हमारा website का लोगो है। यहाँ पे बोल रहा है we like to show your notification for the latest news and updates, cancel and allow. अगर आप अलाउ कर देते हो तो यहाँ पे नोटिफिकेशन अलाउ मांग रहा है। तो इसके ऊपर अलाउ करने के बाद जब भी हमारे website में नया नया पोस्ट पब्लिश होते रहेंगे उतना ही नोटिफिकेशन उस विजिटर के पास जाएगा। और इसमें फ़ायदा ये होगा कि हमारा ट्रैफिक पहले से बहुत बहुत गुना इंक्रीज हो जाएगा और हमारा डोमेन अथॉरिटी भी बढ़ती जाएगी। तो इस ऑप्शन आप ज़रूर इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है ना। तो मैंने स्टेप बाय स्टेप दिखाया कैसे क्या कुछ करना है। अगर इस वीडियो में कुछ नॉलेज पाए तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलता रहूँगा अगले नया वीडियो में। तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।